श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभाधीश की जय, श्री गुसाई जी परम दयाल की जय। Damodardas harsaniji का प्रागट्योत्सव महासुदी चतुर्थी संवत 1531 चतुर्थी के दिन श्री दामोदर दास का प्रागट्य वर्धा नगर में हुआ था। बाल्यावस्था से ही आपको अपना स्वरूप ज्ञान था और Shri Mahaprabhuji के विरह में घर संसार से अलिप्त होकर रहते थे। आप हमेशा Shri Mahaprabhuji की राह देखते हुए अपने घर की खिड़की के पास बैठे रहते और राह देखते रहते थे। संवत 1547 में Shri Mahaprabhuji को आते देखा और दर्शन मात्र से ही उनके स्वरूप को पहचान गए और खिड़की से कूद गए और सीधा Shri Mahaprabhuji के श्री चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम किया। Shri Mahaprabhuji ने भी अति प्यार से दमला तुम आ गयो कह के स्वीकार कर लिया। तब से श्री दामोदरदास जी Shri Mahaprabhuji के साथ उनकी सेवा में रहे। श्रावण सुद एकादशी, श्रावण सुद एकादशी सावन सुदी एकादशी की निशा, जो कि पुष्टि मार्ग के प्रागट्य की मंगल निशा कहलाती है। साक्षात श्री ठाकुर जी ने श्री ठकुरानी घाट गोकुल में प्रकट होकर Shri Mahaprabhuji को ब्रह्म संबंध देकर पुष्टि जीव को शरण में लेने की आज्ञा करी। वो दिव्य इतिहास के साक्षी श्री दामोदरदास जी थे। आपने तो सब देखा, आपने वो सब देखा। Shri Mahaprabhuji ने पूछा कि दमला तूने कुछ देखा? तो दास्य भाव से कहा कि देखियो पर समझियो नहीं। इसलिए Shri Mahaprabhuji ने सिद्धांत रहस्य ग्रंथ द्वारा ब्रह्म संबंध विषय प्रभु ने जो आज्ञा करी वो सब हकीकत बताई। श्रावण श्यामले पक्षे एकादश्याम महानिशि साक्षात भगवता प्रोक्तम तदक्षरस्य उच्यते। इसलिए ब्रह्म संबंध का प्रारंभ, ब्रह्म संबंध की शुरुआत साक्षात श्री ठाकुर जी की आज्ञा से Shri Mahaprabhuji ने करी। सावन सुदी बारस मतलब सावन सुदी द्वादशी के दिन श्री महाप्रभु जी ने प्रथम ब्रह्म संबंध श्री ठकुरानी घाट गोविंद घाट पर श्री Damodardas harsaniji को दिया। तब से वैष्णव भाव पक्ष से श्री दामोदर दास जी के वंशज कहलाते हैं। दामोदर दास जी लीला में ललिता जी के अवतार माने जाते हैं। श्री ललिता जी लीला धाम में मध्यपाती सखी कहलाते हैं। युगल स्वरूप का मिलन कराना और मुख्य स्वामिनी जी श्री राधा जी के साथ में ही रहना, वो सब उनकी निकुंज की लीलाएं हैं। इसलिए भूतल पर मुख्य स्वामिनी जी स्वरूप Shri Mahaprabhuji के साथ में श्री दामोदर दास रहे और श्री महाप्रभु जी के लीला धाम के प्रवेश के बाद उनकी आज्ञा के अनुसार श्री गुसाई जी को संप्रदाय के सब भेद विषयक दमलाजी ने समझाया, क्योंकि उस समय श्री गुसाई जी सिर्फ पंद्रह साल के थे। अपना कार्य करने के बाद दामोदर दास जी लीला में पधारे। श्री दमलाजी पुष्टि संप्रदाय में प्रथम वैष्णव होने का, होने के कारण सभी वैष्णव इस दिन साथ मिलके दमलाजी को याद करके मिश्री लेते हैं और दमलाजी को याद करते हैं।